जय श्री सीताराम। समस्त देशवासियों को दीपावली पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं। दीपावली क्यों मनाई जाती है, आइए जानते हैं। आज के दिन हमारे प्रभु श्री राम लंका से विजय प्राप्त करके पुनः अयोध्या आगमन हुआ। उस खुशी में लोगों ने दीपक जला के, पटाखे, फुलझड़ी जलाकर खुशी व्यक्त किए और साथ ही आज के ही दिन समुद्र मंथन में हमारे आराध्य आदिशक्ति माँ लक्ष्मी माँ का प्रकट हुआ और प्रकट होने के साथ भगवान विष्णु के साथ विवाह संपन्न हुआ, जिस खुशी में दीपावली मनाई जाती है। आज का दिन बहुत ही वरदानिक होता है। आज के दिन हम घी के दीपक विधि विधान से पूजन करने पर हमारे घर की दरिद्रता दूर होती है, लक्ष्मी का आगमन होता है, भगवान की कृपा होती है और इस कृपा से हमारे परिवार में खुशियां आती हैं। इसी के साथ हम ध्यान योग साधना यदि करते हैं तो हम पाँच मिनट बैठकर संध्याकालीन आदि शक्ति माँ लक्ष्मी माँ का ध्यान करें, चिंतन करें। हमारे शरीर के अंदर समस्त ब्रह्मांड समाहित है। उसी क्रम में हमारे हृदय और मस्तिष्क के बीच में कंठ के ऊपर आदि शक्ति माँ लक्ष्मी माँ, सरस्वती माँ विद्यमान है। जब हम अंतःकरण की शक्तियों को जागृत करते हैं और ध्यान करते हैं आदि शक्ति माँ लक्ष्मी का, तो हमें अपने हृदय के ऊपर कंठ के और मस्तिष्क के बीच में आदि शक्ति लक्ष्मी माँ का दर्शन होता है और वह माँ की जो कृपा होती है तो आप जीवन भर तनाव मुक्त रह सकते हैं। जो अर्थ के कारण हम तनाव में जाते हैं वह तनाव में नहीं जाएंगे। निरोग काया, लंबी आयु के साथ साथ थोड़े से धन में भी आपको संतुष्टि महसूस होगी, आनंद की अनुभूति होगी और लक्ष्मी माँ की, भगवान विष्णु की सदैव कृपा आप पर बनी रहेगी। इन्हीं शब्दों के साथ विराम। समस्त दर्शकों को श्रद्धा चैनल के माध्यम से हार्दिक शुभकामनाएं। आप श्रद्धा चैनल में बने रहें और भक्ति भाव के सागर में डूबे रहें, जीवन को आनंदित रखें। धन्यवाद।